आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुनें। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही सुनें। नंबर वन, खाना खाने के तुरंत बाद सोने से मोटापा बढ़ता है। सो फ्रेंड्स, खाना खाने के तुरंत बाद नहीं सोना चाहिए, थोड़ा सा हमें घूमना चाहिए, उसके बाद ही हमें सोना चाहिए, वरना आपको मोटापा बढ़ सकता है। नंबर टू, जिन लोगों को नींद कम आती है उनको शुगर की बीमारी का खतरा रहता है। फ्रेंड्स, जिन लोगों को नींद कम आती है उनको शुगर जैसी गंभीर बीमारी का खतरा रहता है। नंबर थ्री, रोज़ाना दूध का सेवन करने से चेहरे पर चमक आती है और हड्डियाँ मजबूत होती हैं। ध्यान रखें कि दूध की मलाई हटाकर फिर दूध का सेवन करें। फ्रेंड्स, हमें रोज़ाना दूध का सेवन करना चाहिए, यह हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, हमारे चेहरे में चमक लाता है। और दूध का जब इस्तेमाल करें तो उसकी मलाई हटाकर ही आप दूध का सेवन करें। नंबर फोर, रात में सोते वक्त अपने आ, पैरों को खुला छोड़कर सोना चाहिए, इससे नींद अच्छी आती है। नंबर फाइव, जिन लोगों को कब्ज की दिक्कत है उनको सब्जी में हरे प्याज का सेवन करना चाहिए। फ्रेंड्स, जिनको कब्ज जैसी बीमारी की दिक्कत होती है उनको हरे प्याज का सेवन अवश्य करना चाहिए। कब्ज जैसी दिक्कत में उसको उनको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। नंबर सिक्स, यदि आप गेहूं को उबालकर वह इसका सेवन करते हैं तो इससे आपका मोटापा, डायबिटीज़ दूर होती है। नंबर सेवन, जिनको सर्दी ज़्यादा लगती है उनको ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स का सेवन करना चाहिए। फ्रेंड्स, जिनको ज़्यादा सर्दी की समस्या होती है, जिनको ज़्यादा सर्दी लगती है, उन्हें ड्राई फ्रूट्स का हमेशा सेवन करना चाहिए। नंबर एट, बासी खाना खाना सेहत के लिए हानिकारक होता है। सो फ्रेंड्स, जितना हो सके आप ताज़ी खाना खाएं, बासी खाना खाना सेहत के लिए हानिकारक होता है। नंबर नाइन, खाना जितना हो सके मिट्टी के बर्तन और लोहे की कढ़ाई में बनाएं, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सेहतमंद रहता है। फ्रेंड्स, जितना हो सके आप मिट्टी के बर्तन या फिर लोहे के बर्तन का ही खाना बनाने के उसमें यूज करें। नंबर टेन, ब्लड प्रेशर के मरीज़ को कभी भी डालडा घी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं उनको डालडा घी का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर इलेवन, कच्चे दूध की कुछ बूंदें ग्लिसरीन में मिलाकर चेहरे पर मालिश करने से चेहरे का रंग साफ होता है, चेहरे से दाग धब्बे दूर होते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही वॉच करें, तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। नंबर ट्वेल्व, ज़्यादा दाईं तरफ मुंह करके सोने से खाने के कण फेफड़ों में चले जाते हैं, जो निमोनिया का कारण बन जाता है, जिससे फेफड़े खराब हो सकते हैं। इसलिए जब भी सोएं तो बाईं करवट लेकर सोना चाहिए। दाईं तरफ सोते हैं तो खाना फेफड़ों की तरफ इकट्ठा हो जाता है, जिससे इंसान की जान भी जा सकती है। सो फ्रेंड्स, हमें ज़्यादातर बाईं तरफ ही सोना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर भी बाईं करवट सोने की सलाह देते हैं।
सोने से हमारी पाचन क्रिया मजबूत होती है। बाईं करवट सोने से हमारी पाचन क्रिया मजबूत होती है और खाना अच्छे से हजम हो जाता है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही अमेजिंग टिप्स हैं, प्लीज़ इस पर ध्यान ज़रूर दीजिएगा। नंबर थर्टीन, खाली पेट चना खाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं, हार्ट अटैक का खतरा नहीं होता है। फ्रेंड्स, आप सुबह जब उठते हैं तो आप फ्रेश होने के बाद आप खाली पेट चना खा सकते हैं, जो कि आपकी हड्डियों को बहुत मजबूत करता है और हार्ट अटैक जैसी बीमारी से आपको निजात दिलाता है। तो आप अवश्य खाली पेट चने का सेवन ज़रूर करें। ये हमारी हड्डियों को तो मजबूत करता ही है और ये हार्ट अटैक जैसी गंभीर बीमारी का इससे खतरा भी नहीं होता है। नंबर फिफ्टीन, गर्मियों में आंवले का शरबत पीने से लू नहीं लगती है, इसलिए गर्मियों में आंवले का शरबत ज़रूर पिए जिससे आपको लू नहीं लग सके। नंबर सिक्सटीन, चावल पकाते वक्त उसमें एक चम्मच घी डाल दें, इससे चावल के चावल चिपकेंगे भी नहीं और बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। फ्रेंड्स, जब भी आप चावल बना रहे हैं तो जब चावल बन जाएं आप उसमें ऊपर से एक चम्मच घी डाल दीजिए, चावल आपके बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं, एकदम खिले खिले बनेंगे और स्वादिष्ट भी बनेंगे। नंबर सेवनटीन, तीस की उम्र के बाद मेथी दाने का पानी पीना सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इससे आपके जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द नहीं होता है। सो फ्रेंड्स, तीस के बाद आप मेथी दाना भिगो दीजिए और उसका पानी पीजिए, आपके जो जोड़ों का जो दर्द होता है उसमें आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। नंबर एटीन, एक हरड़ का सेवन हमको लंबी आयु देता है। फ्रेंड्स, हमें हरड़ ज़रूर उसका सेवन करना चाहिए, ये आपकी आयु को बढ़ा देता है। नंबर नाइनटीन, खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वजन तेज़ी से कम होता है। आप खाली पेट सौंफ का पानी पीजिए, जिनको वजन कम करना है उनका वजन काफ़ी तेज़ी से कम होता है। नंबर ट्वेंटी, भोजन में अंकुरित अनाज का प्रयोग करने से शरीर के विषाक्त पदार्थ दूर होते हैं। नंबर ट्वेंटी वन, उल्टी होने पर बड़ी इलायची कूटकर पानी के साथ सेवन करें, उल्टी में आराम मिलता है। फ्रेंड्स, उल्टी होने पर आप एक बड़ी इलायची कूटकर पानी के साथ उसका सेवन कीजिए, आपको उल्टी में काफ़ी आराम मिलेगा। टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। नंबर ट्वेंटी टू, अंडी का तेल जिसे कैस्टर ऑयल भी कहते हैं, बालों की जड़ों में लगाने से बालों के टूटने की समस्या और डैंड्रफ की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, जो अंडी का तेल होता है उसे हम कैस्टर ऑयल भी कहते हैं। इसे आप अपने बालों की जड़ों में लगाइएगा, आपके बालों के टूटने की समस्या, डैंड्रफ की समस्या, उससे बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा। नंबर ट्वेंटी थ्री, रात में सोने से पहले एक गिलास गर्म पानी पीकर सोने से हार्ट स्ट्रोक से बचा जा सकता है। नंबर ट्वेंटी फोर, छः महीने से ऊपर की उम्र के बच्चों को सर्दी लगने पर जायफल को थोड़ा सा घिसकर माँ के दूध के साथ दो से तीन बार पिला देने पर बच्चे की सर्दी ठीक हो जाती है। जो छः महीने के बच्चे होते हैं और उनको बच्चों को सर्दी लग जाती है तो आप उनको जायफल यानी कि माँ के दूध में जायफल घिसकर बच्चों को पिला दें, बच्चे की जो सर्दी लगी हुई है वो ठीक हो जाएगी। नंबर ट्वेंटी फाइव, कभी भी किसी को डायरिया हो तो नमक चीनी को पानी में मिलाकर पिलाते रहने से शरीर में कमजोरी महसूस नहीं होती है। नंबर ट्वेंटी सिक्स, चेहरे की रंगत निखारने के लिए मसूर की दाल को दूध में फुलाकर फिर उसे पीसकर चेहरे पर लगाकर 10 मिनट तक रहने दें, फिर पेस्ट सूख जाने पर रगड़कर पानी से साफ कर लें। किसी भी साबुन या फेस वॉश से ज़्यादा काम की चीज़ है। इससे चेहरे की रौनक भी बढ़ती है। ये कुछ ऐसे घरेलू टिप्स हैं जो आपकी किचन में ही आपको मिल जाते हैं। ये आपके फेस वॉश साबुन से भी छुटकारा दिला सकते हैं और आपकी फेस की रौनक को भी बढ़ाते हैं। नंबर ट्वेंटी सेवन, घुटनों के दर्द का रामबाण इलाज बता रही हूँ। एक बार आप करके देखो, कहीं से बबूल की फली का इंतज़ाम करो, इसके बीज सहित मिक्सी में बारीक पीस लें। ये पाउडर करीब आधा घंटा गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट लें। इसके बाद करीब आधा घंटा कुछ ना लें। तो इसका जो सेवन है वो गुनगुने पानी के साथ कर लें, खाली पेट लें और इसके आधा घंटा इसके खाने के बाद कुछ ना खाएं। नंबर ट्वेंटी एट, औरतें प्रेगनेंसी में केले का सेवन ज़रूर करें, इससे बच्चों की हड्डियां मजबूत होती हैं। तो केले में हमें काफ़ी सारा कैल्शियम आ, मिलता है, इसलिए आ, बच्चों की जो ग्रोथ होती है उसकी उनकी जो हड्डियां होती हैं उसमें काफ़ी हमें मजबूती मिलती है केले के सेवन से। नंबर ट्वेंटी नाइन, जो औरतें मेथी दाना सेवन करती हैं वो कभी बूढ़ी नहीं होती। सो फ्रेंड्स, हमें ना मेथी दाना हर रोज़ भिगो के या तो आप उसके पानी का सेवन कीजिए या फिर आप उसको ऐसे ही चबा कर खाइए, आपकी उम्र का पता भी नहीं चलेगा, आप हमेशा सदा जवान दिखे। नंबर थर्टी, ज़्यादा गर्म खाना खाने से दिल की बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। तो हमें फ्रेंड्स ज़्यादा गर्म खाना भी नहीं खाना चाहिए जिससे हमारे दिल की बीमारी को खतरा हो। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। आज की वीडियो मेरी यहीं तक की थी। Thanks for watching.